अस्सालाम उलेक्म दोस्तों मैं हूँ सैफूर रह्मान और आज चैनीज लेंग्विज कोर्स कम्प्लीट इन उर्दू के लेक्चर नंबर 19 के साथ हाजिर हूँ तो स्टार्ट करते हैं हमारे पास यह देखें पहला वर्ड है बी एन पन बी को हमें पता है हम पी की तरह प्रणॉस करते हैं पे की तरह तो यह कहा है पन पन कैसे बोलेंगे पन और नेक्स्ट है जी ओ एन जी गोंग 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 और नेक्स्ट है शिर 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 तो ये क्या बन गया कठा सारा पन गॉंग शिर पन गॉंग शिर पन गॉंग शिर और इसका मतलब क्या है ओफिस यानि दफ्तर पन गॉंग शिर मतलब ओफिस पन गॉंग शिर तो इसी तरह हमारे पास वर्ड है लाओ पन लाव मतलब old पन हमने पन गोंग्शिर से लिया तो यह क्या बन गया लाव पन लाव पन इसका मतलब है boss ठीक है? boss को क्या गयते है लाव पन तो example देखते है यह पूछते है जी से नी जाए नार तुम कहा हो तो यह reply करेगा इसे वाजाए पन गोंग्शिर मैं ओफिस में हूँ ठीक है? वाजाए पन गोंग्शिर मैं ओफिस में हूँ यह पुछता है नी शिर्शाई तुम कौन हो? यह reply करेगा वाजाए लाव पन मैं boss हूँ वाजाए लाव पन ठीक है? अब next word है मारे पास यह देखें D-A-N इसको कैसे बोलेंगे? तन ठीक है इसे run बोलते हैं इसी तरह तन, D को चाइनीज में ते की तरह बोला जाता है, तो यह कहा है तन, S-H-I, शिर तो अगर इन दोनों को कठा कर दिया जाए तो यह बन जाएगा तन शिर तन शिर और इसका मतलब है बट, लेकिन, ताहम, हाउएवर ठीक है? लेकिन, बट, हाउएवर, ताहम के लिए हम क्या यूज करेंगे? तन, S-H-I, तन, S-H-I, मतलब बट तन, S-H-I, तन, S-H-I, एक्जैंपल देखते हैं यह बन्दा इससे question करता है नीशिर, लावपन मा, क्या तुम बॉस हो? नीशिर, तुम हो, लावपन, बॉस, मा, क्या? तो यह जवाब देता है वापूशिर, लावपन, मैं बॉस, नहीं हूँ तन, S-H-I, बलके, लेकिन, मगर, वाशिर, श्वशन, मैं स्टुडेंट हूँ तुम बॉस हो, इसने जवाब दिया मैं बॉस, नहीं हूँ तन, S-H-I, बलके, मगर, वाशिर, श्वशन, मैं स्टुडेंट हूँ ठीक है? उसके बाद यह देखें, हमने देखा था, Y-I-N, E ठीक है? Y-I-N, E, E मतलब वन तुइससे एक word बना है, Y-I-N, IN ठीक है? अइसे कैसे बोलेंगे? IN, जिससे इंग्लिश में बोलते हैं, अंदर को इन, इसी तरह, W-E-I, WA, WA, जिससे तरह, WA, इंग्लिश में बोला जाता रास्ता इसी तरह, यह, WA, मतलब रास्ता नहीं है, वैसे बोला जाता है ठीक है वे अगर इन दोनों को अकठा कर दिया जाए तो यह क्या बनजेगा इन वे इन वे और इसका मतलब है because क्यों के क्यों के because ठीक है इन वे कैसे बोलेंगे इन वे example क्या मतलब हो गया क्यों के मेरी सेहत अच्छी नहीं थी जो थियन वा पूल आई श्वेश्याओ कल में स्कूल नहीं आया था इन वे क्यों के because वादशन थी मेरी सेहत पूहाओ अच्छी नहीं थी ठीक है next word है हमारे पास mei mei lii kya है word mei mei lii और इसका मतलब है pretty pretty mei lii pretty दोस्तों इसमें आपको मैं एक important बात बता दूँ कि जो mei lii है इसका मतलब pretty है लेकिन ये सिर्फ beautiful या pretty ये सिर्फ females के लिए use होगा यानि female के लावा किसी के अगर आपने किसी को की तरीफ करनी है या कुछ उसके लिए इस्तमाल नहीं होगा ये सिर्फ female यानि लड़कियों के लिए औरतों के लिए इसे हम इस्तमाल करेंगे मेली इसका मतलब है pretty beautiful खुबसूरत ठीक है example नीलम मेली नीलम खुबसूरत है नीलम मींस pretty ये adjective है इसलिए यहाँ पर शिर्फ नहीं लगा मेली एक adjective है नीलम मेली अली मेली ये wrong है क्योंकि अली मेल है ठीक है सारा मेली सारा खुबसूरत है तो ये true है मतलब के दुरूस्त है क्योंकि female के लिए इसे use करेंगे इसी दरा ये देखे हैं ये मारे पास है था ये poo मेली वो भी खुबसूरत नहीं है यानि she is also not beautiful she के लिए female के लिए use कर रहे है था ये poo मेली ठीक है मेली यानि pretty और female के लिए use करना है उसके बाद है ये मारे पास p-i-a-o फ्याओ नेक्स वड़ा है ये फ्याओ इसे कैसे बोलेंगे फ्याओ फ्याओ जिसा बोलते है न फ्योनिया इसी तरह फ्याओ और l-i-a-n-g लियांग लियांग ठीक है ये फ्याओ और ये लियांग अगर इन दोनों को कठा कर दिया जाए तो ये क्या बन जेगा फ्याओ लियांग फ्याओ लियांग फ्याओ लियांग और इसका मतलब भी beautiful है और ये जो beautiful है ये सिर्फ अगर आपने non living चीजों की अगर आपने उनकी तरीफ करनी है तो उसके लिए यूज़ करेंगे मतलब किसी का नाम कोई चीज पैन किताब वगएरा ये छोटे बच्चों के लिए भी आप फ्याओ लियांग यूज़ कर सकते है लेकिन ना मेल के लिए मर्द के लिए और ना ओरत के लिए आप इसे यूज़ नहीं करेंगे ज्यादा तर इसे नॉन लिविंग चीजों के लिए यूज़ करते है या जानवरों के लिए ठीक है तो फ्याओ लियांग मतलब ब्यूटिफुल ना मेल के लिए यूज़ करेंगे ना फीमेल के लिए छोटे बच्चे चीज़ें वगएरा कोई बीठी के लिए वादा पी फ्याओ लियांग मेरा कलम खुबसूरत है माई पैन इस ब्यूटिफुल फ्याओ लियांग भी एक एजेक्टिव है इसलिए शीर नहीं लगा माई पैन इस ब्यूटिफुल वादा पी फ्याओ लियांग तो दोस्तों आपने देखा इस वीडियो में बहुत यह असान था बस आपकी प्रैक्टिफुल आप अगर सीखना चाहते हैं ऐसे चाइनीज को तो आप बस प्रैक्टिस करें और इन्शाला आपको चाइनीज आजाएगी बहुत यह असान है फिर भी कोई क्वेस्टिन है तो क्मेंट में जूर पुछिएगा टेक केर अलहाफिस लाइक शेर करिएगा वीडियो को और सबस्क्राइब करिएगा चैनल को